हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। और आज हम बनाने जा रहे हैं कढ़ी। ये कढ़ी तैयार है हमारी, लेकिन हम शुरुआत से बता रहे हैं। एक मैंने बाउल लिया, इसमें लिया बेसन थोड़ा, एक छोटी कटोरी, उसमें डाल दिया मिर्च, थोड़ा नमक डाला है और इसको घोल तैयार करेंगे, गाढ़ा गाढ़ा घोल रखेंगे। और इसके मैं बनाऊंगी पकौड़े। इसको अच्छे से मिला लेना है, ना ज़्यादा पतला रखेंगे और ना ज़्यादा गाढ़ा, जिससे हमारे पकौड़े अच्छी तरह फूलेंगे। अच्छी तरह इसको फेंट लेना है। और एक तरफ मैंने कढ़ाई रख दी है, तेल हमारा गर्म हो रहा है और हम इसमें बनाएंगे पकौड़े, जो मैं कढ़ी में डालूंगी। मैं सादे पकौड़े बना रही हूँ, आप चाहें तो प्याज भी डाल सकते हैं, छोटा-छोटा टुकड़ों में काट के प्याज के पकौड़े भी डाल सकते हैं। पकौड़े डालने से कढ़ी स्वादिष्ट बनेगी। इस तरह पकौड़े बना लेने हैं। देखिए हमारे पकौड़े फूल रहे हैं और इनको थोड़ी देर पकने देंगे और इसकी आंच तेज़ रखेंगे गैस को, जिससे पकौड़े अच्छी तरह फूलेंगे। अब इसको पलटेंगे, जैसे पक जाएंगे हमारे पकौड़े, लाल होने लगेंगे, हल्के से ब्राउन हो जाएं और उसके बाद आप इसको पलट सकते हैं। दूसरी तरफ सेकेंगे। और एक तरफ हम अपना दही तैयार कर रहे हैं, जो मैंने 500 ग्राम दही लिया है, एक कटोरी बेसन, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च, नमक, हींग और मेथी के दाने। दही को अच्छी तरह फेंट लेने हैं, इस तरह फेंट लेंगे। देखिए हमारा दही अच्छी तरह फिट चुका है। और इसमें मैंने बाउल में लिया, एक कटोरी जो बेसन लिया था उसको मैं डालूंगी। इसमें मैंने डाल दी हल्दी, एक चम्मच बड़ा हल्दी डालना है। और मैंने बाउल लिया है और बेसन अब दही के साथ इसको मिक्स करेंगे। अच्छी तरह मिक्स करना है, खूब अच्छी तरह फेंटना बेसन को और दही। इसमें हल्दी पाउडर भी डाल दिया है। आप जितना बना रहे हैं उस हिसाब से दही ले सकते हैं। और इसको पतला रखना है, नहीं तो कढ़ाई में डालने पर ये गाढ़ा होने लगता है। तेल हमारा गर्म हो गया है। इसमें डाल रहे हैं मेथी के दाने। मेथी हमारी पक रही दाने। और इसके बाद डालेंगे, जब ये लाल दाने हो जाएं उसके बाद हम डालेंगे हींग। और जो मैंने घोल तैयार करके रखा हुआ है कढ़ी के लिए, अब उसको डालेंगे। देखिए पक के तैयार हो गया है। अब इसको डाल देंगे मटेरियल को सारा और इसको चलाना है, नहीं तो ये गाढ़ा होने लगेगा। अब इसमें और पानी डालेंगे। अब इसको चलाते रहना है। इसमें पानी डालना पड़ेगा अभी और, नहीं तो ये जल्दी गाढ़ी हो जाएगी। फिर इसको हिलाएंगे। इस तरह सारा मिला देना है और इसको इस तरह चलाते रहना, जिससे हमारे लम्स नहीं पड़े इसमें। और तेज़ आंच में ज़्यादा नहीं रखनी है, मीडियम आंच में पकाएंगे कुछ देर के लिए। और इसमें डालेंगे नमक, दो चम्मच बड़े मैंने नमक डाले हैं, आप स्वादानुसार डाल सकते हैं नमक। इसमें लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, इनको भी अच्छी तरह मिक्स कर देंगे। इस तरह मिला देना है और थोड़ी देर हम पकने के लिए छोड़ देंगे। और इसमें जो मैंने पकौड़े बना के रखे थे उसको थोड़ी देर दस मिनट बाद डालेंगे। देखिए कढ़ी हमारी पक रही है।
अब इसमें डाल देंगे पकौड़े जो मैंने बनाए थे। इसको करीब और 20 मिनट तक पकने देंगे, जिससे अच्छी तरह हमारी कढ़ी पक के तैयार हो जाएगी। पकौड़े हमारे देखो कितने अच्छे फूले हुए हैं। और इसको चावल के साथ आप खा सकते हैं। और मैं इसमें डाल रही हूँ दालचीनी थोड़ा पाउडर, इससे कढ़ी का टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। आप घर में एक बार बना के ज़रूर ट्राई कीजिएगा। देखिए लगभग हमारी कढ़ी पकने वाली है। देखिए पक चुकी है। मैं ऊपर से लगाऊंगी तड़का, जो मैं दो लाल मिर्च ली है और थोड़ी सी कड़ी पत्ते डाले हैं और थोड़ा धनिया के लिए सीड्स और प्याज डालूंगी। अगर आप नहीं प्याज खाते तो नहीं नहीं भी डालें। और इसको थोड़ी देर भूनेंगे हल्का ब्राउन होने तक।
या बना लो और मैं छोटा कर दूंगा, थोड़ा स्पीड बढ़ा दूंगा, तीस सेकंड का बना लो।
इसको चलाते रहना है जिससे प्याज जले भी नहीं।
और फास्ट करो।
और कढ़ी को मैंने एक बाउल में निकाल लिया है। अब इसके ऊपर लगाएंगे थोड़ा तड़का, इसको अच्छी तरह मिक्स कर देंगे। और आप इसको चावल के साथ खा सकते हैं, रोटी के साथ खा सकते हैं। अगर हमारी recipe अच्छी लगे तो आप ट्राई ज़रूर कीजिएगा और बताइए कैसी लगी है। लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, subscribe कीजिए और मिलते हैं अगली recipe के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।